फ्रेंड्स, जब आपको किसी की शादी पार्टी में जाना होता है तब आप चाहते हो कि आप सबसे सुंदर दिखो, सबसे अलग दिखो। इसके लिए आप चाहते हो कि आपकी जो स्किन है वो भी चमकती दमकती नजर आए, जिसके लिए आप सहारा लेते हो bleach का। आप अपनी स्किन पे bleach करवाते हो, क्योंकि bleach करने से तुरंत ही स्किन पे निखार आ जाता है और ग्लो भी आ जाता है। लेकिन बहुत सारे लोगों को bleach सूट नहीं करता है, क्योंकि bleach के अंदर होता है अमोनिया और बहुत सारे केमिकल्स, जिसकी वजह से आपकी स्किन पे रेडनेस आ जाती है और bleach के केमिकल्स की हीट की वजह से आपकी स्किन पे दाने भी निकल आ सकते हैं और आपको रैशेस भी हो सकते हैं एंड कई सारी एलर्जी भी होने के चांसेस होते हैं, क्योंकि केमिकल वाले मार्केट वाले bleach सभी को सूट नहीं करते हैं। अगर मैं आप सभी से कहूँ कि आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप वैसलीन से किस तरीके से bleach बनाकर अपने चेहरे पे इस्तेमाल कर सकते हो, तो आप यकीन मानो आपके चेहरे पे इतना गजब का निखार आएगा कि देख के तो आपके होश ही उड़ जाएंगे। इतना गजब का निखार आपके चेहरे पे आ जाएगा। मैं खुद भी पर्सनली यही वाला bleach यूज़ करती हूँ जब भी कोई पार्टी फंक्शन होता है तब, और इससे मुझे बहुत ही बढ़िया रिजल्ट्स भी मिलते हैं। तो वैसलीन से bleach बनाने के लिए सबसे पहले आपको ज़रूरत पड़ेगी टमाटर की, जो हर किसी के किचन में अवेलेबल ही होता है। बस उसी टमाटर को आपको ले लेना है। अगर आपकी स्किन पे टमाटर सूट नहीं करता है तो आप टमाटर की जगह पर आलू का रस यानी कि पटेटो जूस ले सकते हो या फिर नींबू के रस का इस्तेमाल भी कर सकते हो। तीनों चीज़ों में से जो भी चीज़ आपको सूट करती है स्किन पे वो चीज़ आप ले लीजिए। टमाटर ज़्यादा बेस्ट रहता है, ज़्यादातर सभी की स्किन पे सूट भी हो जाता है। दूसरी जो चीज़ हमें चाहिए होगी वो है हल्दी यानी कि टर्मरिक पाउडर। और तीसरी जो चीज़ चाहिए होगी वो है वैसलीन पेट्रोलियम जेली, क्योंकि हम वैसलीन bleach करने वाले हैं। अब हमने जो टमाटर लिया था उसको मिक्सर ग्राइंडर के अंदर आपको पीस लेना है, अच्छे से ग्राइंड करके उसका पेस्ट बना लेना है। इसको छिलके के साथ ही आपको ग्राइंड करके पेस्ट बनाना है। अब आपको एक क्लीन खाली बाउल ले लेना है। इसके अंदर आपको लगभग आधी चम्मच जितना वैसलीन डाल देना है। अब इसके अंदर आपको बिल्कुल छोटी पिंच जितनी टर्मरिक यानी कि हल्दी पाउडर डाल देना है। बिल्कुल भी ज़्यादा यूज़ मत करना, वरना आपकी जो स्किन है उसके ऊपर येलो कलर के स्टेन आ जाएंगे, येलो कलर छूट जाएगा हल्दी का, क्योंकि हल्दी के अंदर येलो कलर होता है। अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी है तो उसका इस्तेमाल कीजिए, तो आपकी स्किन पे येलो स्टेन नहीं आएंगे। अब इसके अंदर आपको एक चम्मच भर के टमाटर पेस्ट हमने जो रेडी किया था वो डाल देना है।
तीनों चीज़ों को अच्छे से आपको मिला लेना है। अब इसके अंदर हमने यूज़ किया है वैसलीन। वैसलीन ठंडी हो या गर्मी हो, ऐसा जमा हुआ ही होता है, इजीली पिघलता नहीं है। जब आप इसको मिक्स करोगे तब भी ये अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगा। इसीलिए आपको क्या करना है कि एक बाउल के अंदर गर्म पानी ले लेना है और फिर जिस बाउल में हमने जो ये रेमेडी बनाई है वो बाउल इसके ऊपर रख दीजिए और फिर इसको अच्छे से मिक्स कीजिए। तो वैसलीन जो है वो बहुत ही इजीली पिघल जाएगा और बहुत ही अच्छे से मिक्स भी हो जाएगा। अब आपको ये वैसलीन वाला ब्लीच इस्तेमाल किस तरीके से करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। पहले तो जो गर्म पानी आपने किया है उसके अंदर एक कॉटन या फिर एक हैंकी को या फिर टॉवल को डिप करके गर्म पानी से अच्छे से अपने चेहरे को साफ़ कर लीजिए ताकि आपकी स्किन बिल्कुल डीपली क्लीन हो जाए और फिर जो हम आगे ब्लीच करने वाले हैं वैसलीन से उसका फुल रिजल्ट आपको मिल पाए। तो अच्छे से गर्म पानी से अपने चेहरे को क्लियर कर लीजिए। इसके बाद हमने जो वैसलीन का ब्लीच बनाकर रेडी किया था वो ले लीजिए और अपने पूरे चेहरे पे इसको लगा लीजिए। आपको अपने नेक के एरिया में भी इसको लगाना है, अगर आप चाहो तो अपने हाथों पे भी इस्तेमाल कर सकते हो। अच्छे से इसको लगाने के बाद आपको कम से कम इसे 20 मिनट तक अपने चेहरे पे रहने देना है और फिर ठंडे पानी से आपको अपना चेहरा धो लेना है। तो मैंने इधर अपना चेहरा धो लिया है और आप देखिए इंस्टेंटली ही स्किन पे ब्राइटनेस आ जाती है। तुरंत ही आपके चेहरे पे एक इतना अच्छा वाला निखार आ जाता है, आपका चेहरा भी खिला खिला सा नज़र आता है और एक बहुत ही बढ़िया वाला ग्लो भी आ जाता है, क्योंकि हमने टमाटर का यूज़ किया था जो एक नेचुरल ब्लीचिंग एजेंट है। साथ ही जो टर्मरिक है वो भी हमारे चेहरे पे निखार लाती है और वैसलीन बहुत ही अच्छा ग्लो लाता है। तो ये वैसलीन का ब्लीच ज़रूर से ट्राई कीजिए, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आपको इसके मिलेंगे। तो ये वैसलीन वाले ब्लीच को आप महीने में दो बार कर सकते हो फॉर बेस्ट रिजल्ट्स, तो ज़रूर से ट्राई करना।
सो आई होप फ्रेंड्स आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब बटन को ऑन कर लीजिए ताकि ऐसी ही स्किन केयर रेमेडीज आगे मैं आपसे शेयर करूँ तो आप वो देख पाओ और उसका फ़ायदा उठा पाओ। तो सब्सक्राइब बटन को ऑन कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट अच्छे से वीडियो में। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। Thank you so much for watching. Bye, see you soon.